पंजाबी सिंगर सिद्धु मुसेवाला अपने माबाप के कितना ज़्यादा करीब थे ये बताने की किसी को जरूरत नहीं है। ठासकर अपनी माँ से बेहत प्यार करते थे सिद्धू मुसेवाला। कई मौकों पर सिद्धू मुसेवाला ने अपने माँ और पता को लेकर कई सारी बाते भी की। माता पिता को भी अपने इस लाइक बेटे पर बहुत ज़्यादा गुमान था जिस तरीके से सिद्धु मुसे वाला विदेशों में अपने माबाप का नाम रोशन करते थे उसके बाद जिस रास्ते से भी वो गुजरते थे उन्हें सिद्धू के माता-पिता के नाम से ही जाना चाता था अपने जवान बेटे को इस उम्र में मुखागनी देना किसी पिता का सपना नहीं होता है लेकिन ये सब कुछ देखना पड़ा सिद्धू के पिता को कल जिस तरीके से सिद्धू मुसेवाला का अंतिम संसकार किया गया और जितनी भी वीडियो सामने आई उसको देखकर हर किसी का दिल पसीच गया इतनी कम उम्र में एक सिंगर का इस तरीके से दुनिया से चले जाना उनके माता-पिता को काफी खल रहा है माता-पिता का बुरा हाल है रो रो कर और यही वज़ा है कि अपने बेटे के लिए इंसाफ की मांग करते नजर आ रहे है सिद्धू मुसेवाला के अंतिम संसकार से जितनी भी एमोशनल वीडियो सामने आई उसे देखकर हर किसी का दिल रो पड़ा सिद्धू के पिता का एक वीडियो काफी वाइरल हुआ कल के दिन जब अंतिम संसकार के वक्त जो लोग वह मौझूद थे जो सिद्धू मुसेवाला की अंतिम यात्रा में शामिल हुए उनको लेकर उन्होंने अपनी पगड़ी उतारकर उन सभी का धन्यवाद किया इसके साथ ही एमोशनल वीडियो जैसे ही सामने आया सबकी आँखों में आस हुआ गए आपको बता दे कि उस वक्त एक और वीडियो भी वाइरल हुआ जिसमें अपने बेटे सिद्धू मुसेवाला का सिगनेचर स्टेप करते नज़राई थे उनके पिता जी हाँ दोस्तों सिद्धू मुसेवाला अपने हर वीडियो में अपने हर कॉंसर्ट में अपने हर गाने में एक स्टेप किया करते थे जब वो अपनी जांगो पर हाथ मारा करते थे अपने बेटे को याद कर सिद्धू के पिता ने भी कुछ ऐसा ही किया उनकी फैंस की भीड की बीच में जैसे ही सिद्धू के पिता ने ये सिगनेचर स्टेप किया पूरी भीड के सामने मानुस सबका दिल देहल गया हो दिल चीनने वाला ये वीडियो जैसे ही सामने आया सोशल मीडिया पर सिद्धू के पिता को लेकर कई सारे कमेंस किये गए सिद्धू के पिता जिस तरीके से रोते भी लगते नजर आए उनका ये वीडियो देखकर हर किसी का दिल तार-तार रोने लगा सिद्दू के माता-पिता दोनों के लिए ये घड़ी काफी भावुक थी उन्होंने नहीं सोचा था कि उनका 28 साल का बेटा इस तरीके से इस दुनिया को अलविदा कह जाएगा लेकिन हत्यारों ने जिस तरीके से सिद्दू को मौत के घाट उतारा उसके बाद पूरे देश में काफी नराजगी है, काफी गुसा है यहीं वज़ा है कि हत्यारों को जल से जल्द पकड़ने की मांग पूरे देश में की जा रही है